ध्यान देंगे इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन क्या कहता है, किस धनराशि पर एक प्रतिशत साधारण ब्याज दर पर एक्स वर्षों में एक्स रुपए ब्याज प्राप्त होगा। यानी कि यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो एक्स परसेंट है, आपको टाइम जो दिया गया है वो भी एक्स ईयर्स है, और आपको जो इंटरेस्ट मिलना है Simple Interest वो भी एक्स रुपीज है, और आपको वो बताना है प्रिंसिपल अमाउंट क्या होगा। अगर आप नॉर्मल Simple Interest का फॉर्मूला भी अगर देखते हैं, इसको दो तरीके से आप कर सकते हैं, हालांकि बात वही होगा, तो इस हिसाब से भी हो गया P R T by hundred, इस हिसाब से भी आप चल सकते हैं, तो इस मेथड से भी हम लोग कर सकते हैं ना। तो P क्या है आपका, तो P तो आपका मान लीजिए कि हमें निकालना है, R हमें दिया हुआ है कितना x, T हमें दिया हुआ है कितना x, बाई हो गया हंड्रेड, और एस आई इसके लिए क्या कर रहा है x, मान लीजिए x यहीं पे ले लीजिए। अब आप अगर ध्यान देंगे तो x ऊपर है, यहाँ पे भी ऊपर है, x x cancel, तो ये इधर आके हंड्रेड और ये x आके नीचे हो जाएगा तो सौ बट्टा x हो जाएगा, ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट यानी P का वैल्यू ऐसे आ गया। दूसरा आप सिंपली ऐसे भी कर सकते हैं, हम जानते हैं कि जब x प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट है और एक्स ईयर आपको टाइम दिएगा तो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं सिंपल, तो जो भी प्रिंसिपल अमाउंट है उसका कितना हो जाएगा, तो इतना मल्टीप्लाई इतना, यानी एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड ना, और ये किसके इक्वल है, तो जो दिया हुआ है एक्स रुपीज। बात देखिए सेम बात तो यही है, पर ये जब नंबर्स रहता है तो इस पे जल्दी कैलकुलेशन होते हैं, ठीक है, जल्दी कैलकुलेट करने के लिए हम ये काम कर लेते हैं। अब इस हिसाब से भी आप देखिए तो एक्स स्क्वायर से ये जो है एक्स यहीं पे कैंसिल हो गया, तो पी के इक्वल में क्या आ गया, तो सौ उधर गया तो सौ बट्टे एक्स, यहाँ से भी आ गया आंसर। तो कहने का अर्थ है कि ये भी आंसर है, ये भी आंसर है, बात एक ही है, थोड़ा सा हेरफेर है। तो यानी कि ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये सभी वीडियोज मैं छोटे-छोटे इसलिए बना दे रहा हूँ कि बहुत बार क्या होता है कि रील्स में बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो जाता है, तो जो वहां से जल्दी से समझ लिया उनका काम तो वहां पे हो गया, जिनको वहां पे दिक्कत हो जाती है वो यहाँ से अच्छे से समझ लेंगे। बाकी एक पूरा पैकेज के रूप में फिर हम लोग, अ, शुरू करेंगे ही बहुत जल्द, जिसमें डिटेल से सभी चैप्टर्स के डिस्कशन हम लोग करेंगे। Selection Pathshala को सब्सक्राइब और फॉलो करके रखे रहें, आपको इस पर काफ़ी चीज़ें मिलेंगी। और मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।